Bihar में मौसम की ताजा भविष्यवाणी जारी कर दी गई है। इस दौरान 15 जिलों में अति भारी बारिश और भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। वहीं गर्मी से तप रहे Bihar की राजधानी पटना समेत कई जिलों में पारा लुढ़कने से लोग खुश हो गए हैं। Bihar में फिर से बहार आ गया है। ये बहार बारिश की बहार है। दो दिनों से हो रही मूसलाधार बारिश के बाद सबसे ज़्यादा राहत उन लोगों को मिली है जो बिना एसी कूलर के गाँव या शहरों में किसी तरह भादों में जेठ जैसी गर्मी से हलकान थे। एक बुज़ुर्ग ने पूछे जाने पर कहा कि इतना पानी पड़ा कि मिजाज हरियर हो गया है, मतलब इतनी बारिश हुई कि मन खुश हो गया है। इसी बीच मौसम विभाग ने 15 जिलों के लिए ऑरेंज और येलो अलर्ट जारी कर दिया है। पटना मौसम विज्ञान केंद्र यानी आईएमडी ने आज यानी 27 सितंबर को Bihar के सीतामढ़ी, शिवहर, पूर्वी चंपारण और पश्चिमी चंपारण जिले में एक या दो स्थानों पर बहुत भारी बारिश का पूर्वानुमान जताया है। इसके लिए इन जिलों में ऑरेंज अलर्ट जारी कर दिया गया है। वहीं गोपालगंज, मधुबनी, मुजफ्फरपुर, सिवान, सारण, बक्सर, भोजपुर, जमुई और बांका में एक या दो जगहों पर भारी बारिश के लिए येलो अलर्ट जारी कर दिया गया है। कल यानी 28 सितंबर के लिए पटना मौसम विज्ञान केंद्र ने पश्चिम चंपारण जिले के एक या दो स्थानों पर भारी बारिश का येलो अलर्ट जारी किया है। वहीं 29 सितंबर से लेकर 2 October तक के लिए मौसम विभाग ने फिलहाल कोई चेतावनी नहीं दी है। बात अगर पारा की करें तो दो दिनों के अंदर बारिश ने पटना में करीब 8 डिग्री सेल्सियस नीचे तक पारा लुढ़का दिया है। वहीं 29 सितंबर के बाद पटना मौसम विज्ञान केंद्र ने बारिश के कम होने का पूर्वानुमान जारी किया है। मौसम विभाग के अनुसार 29 सितंबर से 2 October तक Bihar के करीब 20 जिलों में बारिश की उम्मीद जताई गई है, यानी हल्की से मध्यम वर्षा हो सकती है। हालाँकि इस दरमियान यानी जो चार दिन होंगे उस दरमियान तेज बारिश का कोई पूर्वानुमान या अलर्ट जारी नहीं किया गया है, लेकिन Bihar के 20 20 जिले ऐसे होंगे जहां पर हल्की से मध्यम बारिश होती रहेगी और राजधानी पटना समेत करीब 18 ऐसे जिले होंगे जहां एक या दो स्थानों पर बारिश का पूर्वानुमान जारी किया गया है। तो तापमान में लगातार गिरावट आ रही है और आईएमडी की तरफ से ये कहा गया है कि अगले एक सप्ताह तक तापमान में कोई खास वृद्धि यानी टेम्परेचर इंक्रीज करने का कोई निशान तक नहीं है। तो 2 October तक के लिए Bihar में बहार है और उसके बाद जब वर्षा थमेगी तो गर्मी उस तरीके से उफान नहीं मार पाएगा।